अनूठा द्रश्य प्रस्तुत किया असम में सरकारी कर्मियों ने दिधाली पुखरी वार मेमोरियल में तिरंगा फैराने के लिए अपने हाथों से 20 फिट का तिरंगा बनाया इसी तरह इंदोर में लोगों ने हुमन चेन के जरिये भारत का नक्षा बनाया चंडीगर में युवाओं ने विशाल हुमन तिरंगा बनाया ये दोनों ही प्रयास ग्रीनीच रिकॉर्ड में भी धर्श की गए हैं इस सब के बीच हिमाचल परदेश की गंगोड पंचायत से एक बड़ा प्रेणादाई उधार भी देखने को मिला यहां पंचायत में स्वतंतरता दिवस के कारकम में प्रवासी मजदूरां के बच्चों को मुख्य अतिजी की रुप में शामिल किया गया साथियों अमरित महोत्सव के ये रंग केवल भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी देखने को मिले बोत्सवाना में वहां के रहने वाले स्थानिय सिंगर्स ने भारत की आजाजी के 75 साल मनाने के लिए देशवक्ति के 75 गीत गाए इसमें और भी खास बात ये है कि 75 गीत हिंदी, पंजाबी, गुजराती, बांगला, असम्या, तमील, तेलुगु, कनड़ा और संस्कृत जैसे भाषाओं में गाए गए इसी तरह नावीविया ने भारत नावीविया के सांस्कृतिक पारंपारिक समंदों पर विशेश नेम जारी किया है साथ यो मैं और एक खुशी की बात बताना चाहता हूँ अभी कुछ दिन पहले मुझे भारत सरकार के सूचना और प्रसारान मंतरा लेके कारकम में जाने का उसर मिला वहाँ उन्होंने स्वराज दूरदरसन की सीरियल का स्क्रीनिंग रखा था मुझे उसके प्रीमियर में जाने का मोका मिला ये आजाजि के अंदुरन में हिस्सा लेने वाले अन्सुने नायक नायकाओं के प्रयासों से देश की युवापीडी को परिचित कराने के बहतरीन पहल है दूरदर्शन पर हर रविवार रात नौ बज़े इसका प्रसारान होता है और मुझे बताया गया कि 75 सब्ता तक चलने वाला है मेरा आग्र है कि आप समय निकाल कर इसे खुद भी देखे और अपने घर के बच्चों को भी जुरूर दिखाए और स्कूल कॉलेज के लोग तो इसको रेकोर्डिंग करके जब सोमवार को स्कूल कॉलेज खुलते हैं तो विशेश कारकम की रचना भी कर सकते हैं ताकि आज हादी के जंग के इन महानायकों के प्रती हमारे देश में एक नई जागरूता पैदा होगी आज हादी कामरत महोत सो अगले साल यानि अगस्त 2023 तक चलेगा देश के लिए स्वतंतरता सेनानियों के लिए जो लेखन आयोजन आदियम कर रहे थे हमें उन्हें और आगे बढ़ाना है मेरे प्यारे देश फासियों हमारे पुर्वजों का ज्यान हमारे पुर्वजों की दिर्ग द्रष्टी और हमारे पुर्वजों का एकात्म चिंतन आज भी कितना महत्वपुन है जब उसकी गहराई में जाते हैं तो हम अस्षिरे से भर जाते हैं हजारों साल पुराना हमारा रग्वेद रग्वेद में कहा गया है ओमान मापो मानुशी अम्रुक्तम धात तोकाय तनेयाय शंयो हो युयम हिष्ठा भीशेजो मात्रू तमा विश्वश्य स्थातु हो जगतो जनित्रिही अर्थात हे जल आप मानुशता के परम मित्र हैं आप जीवन दाईनी हैं आप से ही अन्न उत्पन होता है और आप से ही हमारी संतानों का हीत होता है आप हमें सुरक्षा प्रदान करने वाले हैं और सभी बुराईयों से दूर रखते हैं आप सबसे उत्तम आउशदी हैं और आप ही इस ब्रह्मान के पालनहार है सोचिए हमारी संस्कृति में हजारों वर्ष पहले जल और जल सवरक्षन का महत्व समझाया गया है जब ये ग्यान हम आज के संदर्म में देखते हैं तो रोमान्चित हो उड़ते हैं लेकि जब इसी ग्यान को देश अपने सामर्थ के रुप में स्वकारता है तो उनकी ताकत अनेक गुना बढ़ जाती है आपको याद होगा मन की बात में ही चार महिने पहले मैंने अमरित सरोवर की बात की थी उसके बाद अलग-अलग जिलों में स्थानिय प्रशासन जुटा स्वयम से भी संस्थाय जुटी और स्थानिय लोग जुटे देखते ही देखते अमरित सरोवर का अंदर्मान एक जन जब देश के लिए कुछ करने की भावना हो, अपने कर्तवियों का एसास हो, आने वाली पीडियों की चिंता हो, तो सामर्थ भी जुड़ता है और संकल्प नेक बन जाता है। मंत्या वाल्य थांडा यह गाउं फोरेश एरिया के करीब है। यहां के गाउं के पास ही एक ऐसा स्थान था जहां मानसून के दवरान काफी पानी इखटा हो जाता था। गाउं वालों की पहल पर अब इस थान को अमरित सरोवर अभियान के तहट विक्षित किया जा रहा इस बार मानसून के दवरान हुई वारिज में यह सरोवर पानी से लबालब भर गया है। मैं मद्द प्रदेश के मनला में मोचा ग्राम पिंचेग में बनेंग। अमरित सरोवर के बारे में भी आपको बताना चाहता हूँ। यह अमरित सरोवर काना राष्ट्रिय उद्यान के पास बना है। और इसे इस इलाके की सुन्दरता को और बढ़ा दिया है। उत्तर प्रदेश के ललितपूर में नव निर्मित सहीद भगत सी अमरित सरोवर भी लोगों को काफी आकरशित कर रहा है। यहां की निवारी ग्राम पंचायत में बना ये सरोवर चार एकड में फैला हुआ है। सरोवर के किनाले हुआ वुरक्षा रुपण इसकी सोभा को बढ़ा रहा है। सरोवर के पास लगे 35 फिट उंचे तिरंगे को देखने के लिए भी दूर दूर से लोग आ रहे हैं। अमरित सरोवर का ये अभियान करनाटका में भी जोरों पर चल रहा है। यहां के बागल कोट जी लेके बिलके रूर गाउं में लोगों ने बहुत सुन्दर अमरित सरोवर बनाया है। दरसल इस खेतर में पहाड से निकले पानी की वज़े से लोगों को बहुत मुश्किल होती थी। किसानों और उनके फसलों को भी नुक्षान पहुंचता था। अमरित सरोवर बनाने के लिए गाउं के लोग सारा पानी चैनलाइज करके एक तरफ ले आए। इससे इलाके में बाट की समस्या भी दूर हो गई। अमरित सरोवर अभ्यान हमारी आज की अनेक समस्याओं का समाधान तो करता ही है। हमारी आने वाली पीडियों के लिए भी उतना ही आवश्यक है। इस अभ्यान के तहट कई जगों पर पुराने जलाशनों का भी कायकल्प किया जा रहा है। अमरित सरोवर का उप्योग पशुओं की प्लास बुजाने के साथ ही खेती किसानी के लिए भी हो रहा है। इन तालाबों की वजह से आसपात के खेत्रों का ग्राउंड वोटर टेबल भड़ा है। वहीं इनके चारों और हर्याली भी बढ़ रही है। इतना ही नहीं। कई जगे लोग अमरित सरोवर में मचली पालन की तैयारिया में भी जूटे हैं। मेरा आप सभी से और खास कर मेरे युवा साथ्यों से आग रहे हैं। यह आ आप अमरित सरोवर अभ्यान में बढ़ चटकर के हिस्सा ले और जल संचय और जल संवरक्षन के इन प्रयास्व को पूरी से पूरी ताकत दें। उसको आगे बढ़ाएं। मेरे प्यारे देश्वासियों अस्रम के बौंगाई गाउं में एक दिल चस्प परियोजना प्रोजेक्ट संपॉर्णा इस प्रोजेक्ट का मकसद है कूपोशन के खिलाब लड़ाई और इस लड़ाई का तरीका भी बहुत यूनिक है। इसके तहद किसी आंगरवाडी केंदर के एक स्वस्त बच्चे की मां एक कुपोशित बच्चे की मां से हर सप्ता मिलती है और कूपोशन से सम्मंदित सारी जानकारियों पर चर्चा करती हैं यानि एक माँ दूसरी माँ की मित्रबन उसकी मदद करती हैं उसे सीख देती हैं इस प्रोजेक्ट की मदद से इस खेत्र में एक साल में 90 प्रतिसत से ज़्यादा बच्चों में कूपोशन दूर हुआ है अब कल दप्रा कर सकते हैं क्या कूपोशन दूर करने में गीत संगीत और भजन का भी इस्तमाल हो सकता ہے मद्ध प्रदेश के दतिया जिले में मेरा बच्चा अभियान में इसका सभलता पूर्वा प्रयोग किया गया इसके तहट जिले में भजन किर्टन आयोजित हुए जिसमें पोशन गुरु कहनाने वाले सिक्षकों को बुलाए गया एक मठका कारकम भी हुआ इसमें महलाए आंगनवाडी केंद्र के लिए मुठी भर अनाद लेकर आती हैं और इसी अनाद से सनीवार को बालभोज का जन होता है इससे आंगनवाडी केंद्रों में बच्चों की उपस्तिती बढ़ने के साथ ही कूपोशन भी कम हुआ है कूपोशन के प्रती जागरुकता बढ़ाने के लिए एक यूनिक अभ्यान जार्खन में भी चल रहा है जार्खन के गिरिडी में साम सीडी का एक गेम त जिखते हैं शाथियों कूपोशन से जुड़े इतने सारे अभीनव प्रयोगों के बारे में मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हम सबको भी आने वाले महने में इस अभ्यान से जुड़ना है सितंबर का महिना त्योहारों के साथ साथ पोशन से जुड़े बड़े अभ्यान को भी समर्पित है हम हर साल एक से तीज सितंबर के बीच पोशन महां मनाते हैं कूपोशन के खिलाब पूरे देश में अनेक क्रियेटिव और डाइवर्स एफर्स किये जा रहे हैं टेकनलोजी का बहतर इस्तिमाल और जन्भागीदारी भी पोशन अभ्यान का महत्वपुन हिस्सा बना है देश में लाखों आंगनवाडी कारकरताओं को मोबाइल डिवाइज देने से लेकर आंगनवाडी सेवाओं की पहुँच को मोनिटर करने के लिए पोशन ट्रेकर भी लाँच किया गया है सभी एस्पिरेशनल डिस्टिक्स और नौर्सिस्ट के राज्यों में चाउदा से अठारा साल की बेटियों को भी पोशन अभ्यान के दायरे में लाया गया है कूपोशन की समस्या का निराकरन इन कदबों तक ही सिमित नहीं है इस लड़ाई में दूसरी कई और पहल की भी अहम भूमी का है उधार के तोर पर जल जीवन मिशन को ही ले तो भारत को कूपोशन मुक्त कराने में इस मिशन का भी बहुत बड़ा असर होने वाला है कूपोशन की चुनोतियों से निपटने में सामाजीक जागरुकता से जुड़े प्रयास महत्वपुन भूमी का निभाते हैं मैं आप सभी से आगर करूँगा कि आप आने वाले पोशन महा में कूपोशन या मालन्यूट्रेशन को दूर करने के प्रयासों में हिस्सा जुरूर ले मेरे प्यारे देश्वास्यों चेनने से स्री देवी वर्दराजन जी ने मुझे एक रिमाइंडर बेजा है उन्होंने माय गौव पर अपनी बात कुछ इस प्रकार से लिखी है नए साल के आने में अब पांच महने से भी कम समय बचा है और हम सब जानते हैं कि आने वाला नया साल इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स के तौर पर मनाये जाएगा उन्होंने मुझे देश का एक मिलेट्स मैप भी बेजा है साथ ही पूछा है कि क्या आप मन की बात में आने वाले एपिसोड में इस पर चलता कर सकते हैं मुझे अपने देश वास्यों में इस तरह के जजबे को देखकर बहावती आनन की अनुभूती होती है आपके याद होगा कि उनाइटेड नेशन्त ने एक प्रस्ताव पारित कर वर्स 2023 2023 को इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स गोशित किया है आपको ये जानकर भी बहुत खोशी होगी कि भारत के इस प्रस्ताव को सत्तर से जादा देशों का समर्थन मिला था आज दुनिया भर में इसी मोटे अनाज का मिलेट्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है साथियों जो मैं मोटे अनाज की बात करता हूँ तो मेरे एक प्रहास को भी मैं आज आपको शैर करना चाहता हूँ पिछले कुछ समय से भारत में कोई भी जब विदेशी महमान आते हैं राष्टा अधिक्ष भारत आते हैं तो मेरी कोशिश रहती है कि भोजन में भारत के मिलेट्स यह मोटे अनाज से बनी हुई डिसेज बनवाओं और अनुभव यह आया है इन महानुभाओं को यह डिसेज बहुत पसंद आती है और हमारे मोटे अनाज के समझ में मिलेट्स के समझ में काफी कुछ जानकारियां एकत्र करने का वो प्रयाज भी करते हैं मिलेट्स, मोटे अनाज, प्राचीन काल्चरी हमारे एग्रिकल्चर, कल्चर और सिविलाइशर्स का हिस्सा रहे हैं हमारे वेदों में मिलेट्स का उलेख मिलता है और इसी तरह पुरान नुरू और तोलकप पियम में भी इसके बारे में बताया गया है आप देश के किसी भी हिस्से में जाएं आपको वहाँ लोगों के खानपान में अलग-अलग तरह के मिलेट्स जरूर देखने को मिलेंगे हमारी संस्कृति की तरह मिलेट्स में भी बहुत विवित्ता हैं पाई जाती है जवार, बाजरा, रागी, सावा, कंगनी, चीना, कोदो, कुटकी, कुट्टू इस सब मिलेट्स ही तो हैं भारत विश्व में मिलेट्स का सबसे बड़ा उत्पादक देश हैं इसलिए इस पहल को सफल बनाने की बड़ी जिम्मेदारी भी हम भारत वास्यों के कंदे पर ही हैं हम सब को मिलकर इसे जन अंदोलन बनाना है और देश के लोगों में मिलेट्स के परती जागुर्गता भी बढ़ानी है और साथियों आप तो भली बाती जानते हैं मिलेट्स किसानों के लिए भी फाइदेमंद है और वो भी खास करके छोटे किसानों को दरसल बहुती कम समय में फसल तयार हो जाती है और इसमें ज्यादा पानी की आवश्रक्ता भी नहीं होती है हमारे छोटे किसानों के लिए तो मिलेट्स विशे इस रुप से लापकरी है मिलेट्स के भूसे को बहतरीं चारा भी मना जाता है आजकल युवापीडी, हेल्दी लिविंग और इटिंग को लेकर बहुत फोकस है इस हिसाब से भी देखें तो मिलेट्स में भरपूर प्रोटेन, फाइबर और मिल्डरंस मोजुद होते हैं कोई लोग तो इसे सूपर फुड भी बोलते हैं मिलेट्स से एक नहीं अनेक लाब है ओवेसिटी को कम करने के साथ ही दाइबिटीज, हाइपर टेंशन और हार्ट लिडर डिसिस की खत्रे को भी कम करते हैं इसके साथ ही ये पेट और लिवर की बिमारियों से बचाओं में भी मत्तगार है थोड़ी देर पहले ही हमने कूपोषण के बारे में बात की हैं कूपोषण से लड़ने में भी मिलेट्स काफी लाब दायक हैं क्योंकि ये प्रोटीन के साथ-साथ एनरजी से भी भरे होते हैं देश में आज मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए काफी कुछ किया जा रहा है। इससे जूड़ी रिसर्च और इनोविशन पर फोकस करने के साथ ही एप्पियोस को प्रोसाइद किया जा रहा हैं ताकि उत्मादन बढ़ाये जा सके। मेरा अपने किसान, भाई, बेहनों से यही आग रहे हैं कि मिलेट्स यानि मोटे अनाज को अधित से अधिक अपनाएं और इसका फायदा उठाएं। मुझे देखकर काफी अच्छा लगता है कि आज कई ऐसे स्टार्टों वो भर रहे हैं जो मिलेट्स पर काम कर रहे हैं। इन बेसे कुछ मिलेट कूकीज बना रहे हैं, तो कुछ मिलेट, पैंकेक्स और डोसा भी बना रहे हैं। वहीं कुछ ऐसे हैं जो मिलेट एनर्जी बार्स और मिलेट ब्रेकफास्ट आयार कर रहे हैं में इस खेत्र में काम करने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूं त्योहारों के इस मौसम में हम लोग अधिकतर पक्वानों में भी मिलेट का उप्योग करते हैं आप अपने घरों में बने ऐसे पक्वानों की तस्वेरे सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि लोगों के बीच मिलेट्स को लेकर जागरुकता बढ़ाने में मदद मिले मेरे पहरे देशवासियों अभी कुछ दिन पहले मैंने अरुनाचल प्रदेश के सियांग जिले में जोर सिंग गाउं की एक खबर देखी ये खबर एक ऐसे बड़लाव के बारे में थी जिसका इंतजार इस गाउं के लोगों को कई वरसों से था दरसल जोर सिंग गाउं में इसी महने स्वतंतरता दिवस के दिन से 4G इंटरनेट की सेवाई शुरू हो गई है जैसे पहले कभी गाउं में बिजली पहुँचने पर लोग खुश होते थे अब नए भारत में बैसी ही खुशी 4G पहुँचने पर होती है अरुनाचल और नौर्स इसके दूर सुदूर इलाकों में 4G के तोर पर एक नया सुर्योदय हुआ है इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नया सभेरा लेकर आई है जो सुविधाय कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है इस वज़े से देश में नए डिजिटल एंटर्पेर्णर पैदा हो रहे है राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावजी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावज कोविड के पहले टेलरिंग का काम करते थे कोविड आया तो रावजी ने इस चुनोजती को मुश्किल नहीं बल्कि आउसर के रूप में लिया उन्होंने Common Service Center यानी CSCE Store जोइन किया और ओनलाइन कामकाश शुरू किया उन्होंने देखा कि ग्राहक बड़ी संख्या में मास्का ओर्डर दे रहे हैं उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया जिसमें और भी कही तरह से कपड़े यो चाचा प्ली बॉक्स सेठा सीजी का काम इतना बढ़ चुका है कि अब उन्हें पूरे देश से ओर्डर मिलते हैं सैंक्डो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है डिजिटल इंडिया ने यूपी के उन्नाओं में रहने वाले ओम प्रकाश सीजी को भी डिजिटल एंटर्परिनर बना दिया है उन्होंने अपने गाउं में एक हजार से ज़्यादा ब्राडबेन कनेक्शन सापित किये हैं ओम प्रकाश जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आसपास निशुल को वाइफाई जोन का भी निर्मार किया है जिससे जरुवतमन लोगों की बहुत मदद हो रही है ओम प्रकाश जी का काम अब इतना बढ़ गया है कि उन्होंने बिश से जादा लोगों को नोकरी पर रख लिया है ये लोग गाउं के स्कूल, अस्पतार, तैसील आफिस और अंगनवाडी के अंदरों तक ब्राडबेन कनेक्शन पहुचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं कॉमन सर्विस सेंटर की तरह ही गवर्मेंट इमार्केट प्लेस यानि जेम पॉर्टर पर भी ऐसी कितनी सक्से स्टोरी देखने को मिल रही है साथ्यों मुझे गावों से ऐसे कितने ही संदेश मिलते हैं जो इंटरनेट की वज़र से आये बढ़लाओं को मुझसे साजा करते हैं इंटरनेट ने हमारे युवा साथ्यों की पढ़ाई और सिखने के तरीकों को ही बदल दिया है जैसे कि यूपी की गुडियां से जब उन्नाव के अमोया गावों में अपनी सथुरार आई तो उन्हें अपनी पढ़ाई की चिंता हुई लेकिन भारत नेट ने उनकी इस चिंता का समाधान कर दिया गुडियां ने इंटरनेट के जर्गे अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाया और अपना ग्रेजिवेशन भी पूरा किया गाव गाव में से कितने ही जीवन डिजिटल इंडिया भ्यान से नई शक्ति पा रहे हैं आप मुझे गावों के डिजिटल एंटर्परिनर के बारे में जादा से जादा लिख करके भेजें और उनकी सक्से स्टोरिज को सोचल मेडिया पर भी जरूर साज़ा करें मेरे पहरे देश्वासियों कुछ समय पहले मुझे हिमाचल प्रदेश से मन की बात के एक स्टोरता रमेश जी का पत्र मिला रमेश जी ने अपने पत्र में पहाडों की कई खुब्यों का जिक्र गिया है उन्होंने लिखा कि पहडों पर बस्तियां भले ही दूर दूर बस्ति हो लेकिन लोगों के दिल एक दूसरे के बहुत नदिक होते हैं वाकई पहडों पर रहने वाले लोगों के जीवन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं पहडों की जीवन शैली और संस्कृति से हमें पहला पार तो यहीं मिलता है कि हम परिस्तित्यों के दबाव में न आएं तो आसानी से उन पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं और दूसरा हम कैसे स्थानिय संसाधनों से आत्मनिर पर बन सकते हैं जिस पहली सिक का जिकर मैंने किया उसका एक सुन्दर चित्र इन दिनों स्पीती खेत्र में देखने को मिल रहा है स्पीती एक जनजाती खेत्र है यहां इन दिनों मटर तोड़ने का काम चलता है पहाडी खेतों पर एक महनत बरा और मुश्किल काम होता है लेकिन यहां गाउं के महलाए इकटा होकर एक साथ मिलकर एक दूसरे के खेतों से मटर तोड़ती है इस काम के साथ साथ महलाए स्थानिय गीत छपरा माजी छपरा ये भी गाती है यानि यहां आपसी सहयोग भी लोग परंपरा का एक हिस्सा है स्पीती में स्थानिय संसाधनों के सदुपियों कभी बहतरिन उधारन मिलता है स्पीती में किसान जो गाय पालते हैं उनके गोबर को सुखा कर बोरियों में भर लेते हैं जब सर्दियां आती हैं तो इन बोरियों को गाय के रहने की जगर में जिसे यहां खुड कहते हैं उसमें बिशा दिया जाता है बर्पबारी के बीच ये बोरियां गायों को ठंड से सुरक्षा देती है सरदियां जाने के बाद यही गोबर खेतों में खाद के रुपे इस्तिमाल किया जाता है यानि पशूओं के बेश से ही उनकी सुरक्षा भी और खेतों के लिए खाद भी खेती की लागत भी कम और खेत में उपज भी जादा